चले जाओगे, ऐसा नहीं है। आपके पास एक और सर्टिफिकेट होना चाहिए, क्या? सीओपी। इसके लिए ऐसा कोई एग्जाम नहीं होता, बस वहाँ पे इन्फॉर्म करना होता है हम जॉब नहीं करेंगे। लेकिन अगर जॉब करते हुए पाए गए और आपने धोखाधड़ी से कुछ ये दोनों काम करने की कोशिश करी, आपकी डिग्री सस्पेंस हो जाएगी, फिर सस्पेंड हो जाएगी आपकी डिग्री, ठीक है। तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी में सबसे पहले हमने क्या देखा, कौन हो सकता है पॉइंट वन में, जो एक चार्टेड अकाउंटेंट हो और उस चार्टेड अकाउंटेंट के पास क्या होना चाहिए, सीओपी। कौन सा सेक्शन पढ़ रहे हैं, 141, और ये कहां पहले पॉइंट में लिख दिया, यानी सब सेक्शन वन में। दूसरे पॉइंट में बताया कि चार्टेड अकाउंटेंट, इसके बाद सॉरी पॉइंट वन में एक बात और लिखा, majority of partner practising in India are qualified. इसका मतलब क्या है, मान लो एक ए बी सी और डी तीन पार्टनर है, ये भी सीए है, ये भी सीए है और ये भी सीए है, इसके पास भी सीओपी है, इसके पास भी सीओपी है और इसके पास भी सीओपी है, और एक ई भी मान लेते हैं, और ये जो है ये सीए नहीं है, ठीक है। तो हमारे पार्टनरशिप फर्म का नाम क्या है, A B C D E. क्या इसमें सारे के सारे चार्टेड अकाउंटेंट हैं? नहीं है, सारे के सारे चार्टेड अकाउंटेंट नहीं है, लेकिन मेजोरिटी चार्टेड अकाउंटेंट है, ठीक है। अब मेरे फर्म का नाम क्या है, A B C partnership firm, नाम तो ये है। मैंने बोला कोई भी चार्टेड अकाउंटेंट आपके बिजनेस का ऑडिट कर सकता है कंपनी का, तो क्या A B C partnership firm audit कर पाएगा? बिल्कुल कर पाएगा, क्योंकि इसमें मेजोरिटी क्या है, सीए, जो कि प्रैक्टिसिंग कहां पे कर रहा है, इंडिया में कर रहा है, कर पाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लो मैं कर दूं यहां पे, ये दोनों भी सीए नहीं है, एक चार्टेड अकाउंटेंट है और फर्म का नाम है एबीसी पार्टनरशिप फर्म। अब एबीसी पार्टनरशिप फर्म किसी कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता भाई? इसके अंदर सीए तो है, मेजोरिटी सीए नहीं है ना। यानी किसी कंपनी के ऑडिट करने के लिए पार्टनरशिप फर्म क्या एलिजिबल है? बिल्कुल पार्टनरशिप फर्म, एक तो मैं इंडिविजुअल कर सकता हूं, क्या कोई पार्टनरशिप फर्म एलिजिबल है? बिल्कुल पार्टनरशिप फर्म एलिजिबल है किसी करने के लिए, लेकिन ध्यान रखना उस पार्टनरशिप फर्म में मेजोरिटी सीए क्या होना चाहिए, आपका होना चाहिए नंबर ऑफ पार्टनर के अकॉर्डिंग। तो हम क्या पढ़ रहे थे, देखो सबसे पहले 41 का सबसेक्शन 1, इसमें सीए होना चाहिए अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है जिसके अंदर क्या होना चाहिए, मेजोरिटी ऑफ पार्टनर प्रैक्टिसिंग होना चाहिए इन इंडिया। प्रैक्टिसिंग का मतलब जिसके पास सीओपी होगा वो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या, अब ऐसा क्यों, देखो पार्टनरशिप फर्म में अगर कोई पार्टनर, जैसे कि डिसोल्यूशन में आपने देखा है कि पार्टनरशिप फर्म में लाइबिलिटी किसका होता है, पार्टनर का। अगर किसी क्रेडिटर का पेमेंट नहीं होता तो पार्टनर अपने घर से लाके देता है, ठीक है। लेकिन कंपनी के केस में क्या होता है कि अगर किसी ने फ्रॉड किया तो कंपनी रिस्पॉन्सिबल है, उसका एम्प्लॉय रिस्पॉन्सिबल नहीं है। सेपरेट लीगल एंटिटी, पार्टनरशिप पे सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट नहीं लगता, कंपनी के ऊपर <coughs> लग जाता है। तो ऐसे ही सेम हमारा एक कम पार्टनरशिप फर्म पे सेपरेट लीगल एंटिटी क्या होता है कि मालिक अलग है, बिजनेस अलग है। आपने फन सिनेमा से एक मूवी टिकट लिया, आपको गलत टिकट दे दिया, तो आप फन सिनेमा के ऊपर सारे जो भी लीगल एक्शन लोगे उसके ऑनर पे नहीं ले सकते। तो ये सेपरेट एंटिटी का कॉन्सेप्ट है। लेकिन पार्टनरशिप फर्म में ऐसा नहीं होता। पार्टनरशिप फर्म के अंदर अगर फर्म डिसॉल्व होता है और पैसे कम पड़ जाते हैं तो ऐसे सिचुएशन में पार्टनर के घर के एसेट्स को लेके फिर दिया जाता है, तो सेपरेट एंटिटी तो नहीं हुआ ये, ठीक है। इसलिए कि कोई भी auditor अगर ऑडिट करेगा तो उसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा रिस्ट्रिक्शन होना चाहिए कि अगर मान लो पार्टनरशिप फर्म ऑडिट करता है, ऑडिट करने के बाद अब सीए बोलता है भाई ये तो पार्टनरशिप फर्म ने किया उसको देखो, तो ऐसा बोल नहीं सकता क्योंकि ऑडिट किसने किया है, सीए ने किया है। ऐसे 141 सबसेक्शन 2 में क्या कहता है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में ना एलएलपी भी बोलते हैं। आपने पढ़ा होगा एलएलपी, अभी आपने लॉ के एग्जाम दिया है उसमें भी था एलएलपी। लिमिटेड लायबिलिटी मतलब ये जो पार्टनर होते हैं इसके ऊपर ज्यादा लायबिलिटी नहीं होता। नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म की लायबिलिटी कितनी होती है, अनलिमिटेड। डेटर के घर का अगर मान लो किसी क्रेडिटर को 1 लाख देना है, ए अपने घर का सामान बेच के लाओ और दो उसे, लेकिन यहाँ पे लिमिटेड लायबिलिटी। तो कहा गया limited liability partnership firm appoint as a auditor of a company, किसी कंपनी का auditor बन सकता है only the partner who are chartered accountant, और साइन भी वो करे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे कि इसका जिम्मेदार मैं हूँ, ठीक है। एक तो सीए बन सकता है, पार्टनरशिप बन सकता है और एलएलपी भी बन सकता है हमारा, ठीक है। तो ये था हमारा एलिजिबिलिटी एंड क्वालिफिकेशन। इस पे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन नहीं नॉर्मली पूछा जा सकता है। एलिजिबिलिटी में आप 2 पॉइंट लिख सकते हो, क्वालिफिकेशन ये लिख सकते हो, लेकिन मेन है कि हम चार्टेड अकाउंटेंट को रख रहे हैं तो ऐसा क्या काम करे कि वो बने ही ना auditor, यानी डिस्क्वालिफिकेशन। तो पॉइंट नंबर 1 बनाया गया कि a corporate other than LLP, LLP तो बन सकता है लेकिन कॉर्पोरेट नहीं बन सकता। कॉर्पोरेट का मतलब क्या होगा, जैसे कि मान लो प-, आ, दो सीए मिल गए, ए और बी, ये दोनों चार्टेड अकाउंटेंट हैं और इसने बना लिया एक A B company limited, A B company limited, ध्यान से देखना, ए बी कंपनी लिमिटेड इसने बना लिया। ए बी कंपनी लिमिटेड बनाने के बाद अब एक है एक्स वाई जेड लिमिटेड, क्या सारे के सारे जो भी इसके अंदर मेंबर है वो सारे चार्टेड अकाउंटेंट है? बिल्कुल, सीओपी भी इनके पास है। ये इस कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकते। रीजन, क्योंकि जो कंपनी के डेफिनेशन है उसके अंदर लिखा हुआ है सेपरेट एंटिटी के अगर कोई भी फ्रॉड इस कंपनी के अंदर पाया गया और ये कंपनी बोले कि मैंने इससे काम करवाया था, तो ऐसे सिचुएशन में ये दोनों बच जाएँगे, क्योंकि ये बोलेंगे हम तो कंपनी के अंदर काम करते हैं एज अ मेंबर, लेकिन फ्रॉड किसने किया है, कंपनी ने किया है, तो सारे लीगल एक्शन किसके खिलाफ लो, कंपनी के। तो इसलिए बोला गया कि कोई भी ऐसा कंपनी किसी का भी ऑडिट नहीं कर सकता। ठीक है, अब मुझे बताना, ध्यान से बताना मुझे। चलो मैंने एक बनाया एक्स वाई, दो पर्सन है, ए है और एक बी है। इसने लिखा A B company, A B company, क्या पी क्यू आर लिमिटेड एक कंपनी है, ये चाहता है हम इसका ऑडिट करें, इससे इनका कोई लेना देना नहीं है, कुछ भी नहीं है लेना देना। तो मेरा क्वेश्चन ये है, क्या ये इसका ऑडिट कर सकता है? क्यों नहीं कर सकता?
लिमिटेड नहीं है ना।
इसका ऑडिट करना है। मैंने बोला कोई भी ऑडिट कौन कर सकता है, एक चार्टेड अकाउंटेंट, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म एलिजिबल है, लेकिन कोई कंपनी एलिजिबल नहीं है। मैंने बोला ए बी कंपनी है, ये पार्टनरशिप है एक तरीके से, सीए है, और ये क्या इस कंपनी का auditor बन सकता है? क्वेश्चन समझ में आया? नहीं आया? क्या बन सकता है, नहीं बन सकता?
बताना फिर आगे।
बताओ, अभी तो मैंने बताया, क्या बन सकता है या नहीं बन सकता?
नहीं बन सकता भैया।
नहीं कर
क्यों नहीं बन सकता?
कंपनी किसी और कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकती।
यहाँ पे देखो,
नहीं कोऑपरेट है प्राइवेट है इसलिए नहीं कर सकते।
ये सबसे पहले मुझे बताओ, ये पार्टनरशिप फर्म है या कंपनी है? अब कम
पार्टनर में होता है ना सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होता उसमें।
नहीं होता।
इसमें होता तो नहीं कर पाएगी।
पहले बताओ ये कंपनी है या पार्टनरशिप? कंपनी के डेफिनेशन क्या है? कंपनी किसी को कब बोलोगे? कंपनी वर्ड लगाने से कंपनी हो जाएगा या लिमिटेड और प्राइवेट वर्ड लगाने से कंपनी होगा? क्या इसके आगे लिमिटेड या प्राइवेट है?
वही तो कह रहा हूँ भैया जब नहीं कर सकते।
तो क्या ये कंपनी है? तो क्या ये पार्टनरशिप फर्म है? बिल्कुल है,
कर देगा फिर तो भैया मेजोरिटी
मेजोरिटी दोनों सीए है इसमें, तो कर सकता है ये, ठीक है।
ये है
तो इस पे केस स्टडी भी आपका आ सकता है इस तरीके से, ठीक है। तो ये इसका ऑडिट कर सकता है, सिंपल।
फर्स्ट पॉइंट देखो, अब ये क्या लिखा है मैंने, डिस्क्वालिफिकेशन में ध्यान देना। डिस्क्वालिफिकेशन देखो सबसेक्शन वन में कहता है आपका कौन पर्सन एलिजिबल है, इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करता है टू में, ये दोनों मिक्स करके है। और थ्री की मैं बात करूँ तो सबसे पहले क्या बात करता है वो, थ्री के अंदर ये ए पॉइंट है, ये पता है कैसे है सेक्शन 141 सबसेक्शन थ्री क्लॉज ए, ये ऐसे चल रहा है। तो ये जो एबीसी लिखा है ये सेक्शन है पूरा ये। तो इसमें क्या कहता है, कोई भी कॉर्पोरेट किसी कंपनी का auditor नहीं बन सकता। दूसरा पॉइंट कहता है अगर कोई एम्प्लॉय, जैसे मान लो एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, ठीक है, इस कंपनी के अंदर क्या कोई सीए काम कर सकता है? कर सकता है काम। मान लो ये सीए पार्ट टाइम जॉब करता है, क्या इसे सीओपी मिल जाएगा? मिल जाएगा। फुल टाइम बोला गया, फुल टाइम वालों को नहीं मिलेगा, पार्ट टाइम वालों को मिल सकता है। पार्ट टाइम जॉब करता है ये और एज अ कंसल्टेंसी देता है। अब ये सीए इस कंपनी के अंदर ही कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहा है, ऑफिसर है या एम्प्लॉय है, तो क्या इस कंपनी का ऑडिट कर पाएगा? अगर गवर्नमेंट परमिशन दे दे के कर लो तो इसके अंदर क्या होगा, फ्रॉड होने के चांसेस क्या हो जाएँगे, बढ़ जाएँगे। तो क्या कहता है, कोई भी कंपनी का ऑफिसर हो, employee of the company can not be audit.